Hello guys, welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज मैं फिर ले आई हूँ एक न्यू रेसिपी। तो आइए चलते हैं मेरे किचन में। आज मैं क्या बनाने जा रही हूँ? मैं बनाने जा रही हूँ bread pakoda, जो कि इंडियन रेसिपी है, बहुत ही अच्छी लगती है। सर्दियाँ हो या बारिश के मौसम में तो बहुत ही खाया जाता है। तो उसके लिए सबसे पहले पोटैटो को बॉईल कर लिया है, ऑनियन, कोरिएंडर और चिली को बल्कि से चॉप करके रख लिया है। और ये ले लिया है मैंने बेसन और मोस्ट इम्पोर्टेंटली ब्रेड। ब्रेड के बिना तो ब्रेड पकौड़े बन ही नहीं सकते हैं। आलू को अच्छे से मैश कर लिया और इसमें सब चीज़ें मैंने ऐड कर ली, यानी ऑनियन, कोरिएंडर और रेड और चिली। एक्चुअली खुद ही शूट करना पड़ता है तो इसलिए सब ऐसे ही मैंने डाल दिया है। आप इसको धीरे धीरे एक एक करके सब चीज़ें ऐड कर सकते हैं और अपने हाथों से अच्छे से मिला मिला लीजिएगा। चम्मच की भी मदद आप ले सकते हैं, बट अगर हाथों से मिलाएंगे तो बहुत अच्छे से उसमें मिल जाता है। और फिर उस बारी आती है सारे स्पाइसेस की, तो उसमें मैंने सबसे पहले थोड़ी सी थोड़ा सा जीरा डाला था और फिर कोरिएंडर पाउडर और रेड चिली पाउडर, थोड़ा सा उसमें से मैंने खटाई भी डाली थी, यानी है जिसको हम लोग अमचूर पाउडर पे कहते हैं, उससे बहुत खट्टा बनाया था।
खट्टा यानी कि रॉ मैंगो का जो पाउडर आता है
थोड़ा सा डाला था मैंने गरम मसाला। और उसके बाद बारी आती है बेसन की। इसका बैटर तैयार करने के लिए मैंने इसमें थोड़ा सा टर्मरिक पाउडर और नमक और थोड़ा सा खाने वाला सोडा डाला था, जिससे कि ये अच्छे से बन सके। और धीरे धीरे करके पानी डाल डाल के इसको ऐड करके बनाया था ताकि इसमें लम्स ना पड़े। और मोस्ट इम्पोर्टेंटली जो आपने आलू का बैटर, आलू का जो भरता बनाया था, आई मीन उसमें आप नमक भी डाल दीजिएगा, काला नमक भी ऐड कीजिएगा, बहुत अच्छा उसका टेस्ट आता है। और फिर मैंने ये ब्रेड को ट्रायंगल शेप में काट के रख लिया है और अब मैंने इसमें आलू की फिलिंग करके उसको बेसन में डिप करके फिर मैंने डाला इसको कढ़ाई में। और जो कढ़ाई का जो फ्लेम है, जो गैस का, वो मीडियम ही रखिएगा, बहुत हाई नहीं बहुत लो नहीं, मीडियम फ्लेम में। और जो इसका बैटर बेसन का बनाइएगा, इसको ज़्यादा गाढ़ा मत रखिएगा ताकि पतला रहेगा तो इसको बहुत कुरकुरा और क्रिस्पी बनेंगे। ज़्यादा गाढ़े होने में बेसन ही बेसन ऊपर हो जाता है तो टेस्ट कम अच्छा आता है। तो इसी तरीके से वन बाय वन करके मैंने सारे पकौड़े डाले और इस तरीके से सेक लिए। और सेकने के बाद गाइस बहुत ही टेस्टी और यमी बने थे, मेरे यहाँ तो सबको बड़ा पसंद आया। तो कैसी लगी आपको रेसिपी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और टमाटो सॉस और चिल्ली सॉस के साथ इसको खाइए, बहुत ही अच्छी लगती है। मुझे तो बहुत ही मज़ा आई थी खाने में। और ठंड के मौसम में और बारिश के मौसम में bread pakoda मिल जाए तो बहुत ही अच्छा लगता है। तो कैसी लगी वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Bye bye guys.